प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे T Ko च kab padhte hai, T Ko च kab padhte hai। देखिए, यदि किसी शब्द में टी के बाद यू आर ई, यदि किसी शब्द में टी के बाद यू आर ई हो तो वहाँ पर टी का उच्चारण च किया जाएगा। उदाहरण के लिए आपके सामने है, देखिए, देखिए F U T U R E, T के बाद यू आर ई है तो यहाँ पर टी का उच्चारण च किया जाएगा। तब इस वाले शब्द को हम पढ़ेंगे फ्यूचर। तो यहाँ पर लिख देते हैं फ्यूचर, टी का उच्चारण च किया जा रहा है। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी टी के बाद यू आर ई है तो यहाँ पर टी का उच्चारण च किया जाएगा। तब इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण होता है पिक्चर। ठीक उसी प्रकार इस वाले शब्द में देखिए, टी के बाद यू आर ई है तो यहाँ पर टी का उच्चारण च किया जाएगा। तब हम इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण करते हैं नेचर। अब इसकी परिभाषा को देखते हैं। देखिए, T Ko च kab padhte hai। यदि किसी शब्द में टी के बाद यू आर ई हो तो वहाँ पर T Ko च पढ़ा जाता। उदाहरण के लिए आपके सामने है फ्यूचर, पिक्चर, नेचर। और फ्यूचर का अर्थ होता है भविष्य, पिक्चर का अर्थ होता है तस्वीर, नेचर का अर्थ होता है प्रकृति। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.